अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, यूनिट नंबर फोर के हम जिस टॉपिक को डिस्कस कर रहे हैं वो है मैथमेटिक्स को हम लिटरेचर के साथ कैसे इंगेज करेंगे और उसमें हम देखेंगे कि बिब्लियोथेरेपी क्या चीज़ है और उसका प्रोसेस क्या है। सो, बिब्लियोथेरेपी को समझने के लिए ये ज़रूरी है कि जब हम एक किताब पढ़ते हैं तो हमारे ऊपर क्या असरात होते हैं। जब हम एक किताब पढ़ते हैं तो करेक्टर उन्हीं फीलिंग से गुजर रहा होता है जिससे हर इंसान कभी ना कभी गुजरा होता है, और जब हम अपनी फीलिंग को उससे आइडेंटिफाई कर लेते हैं और हमें लगता है कि ये करेक्टर मेरे ही जैसा है या उसके एहसास और जज्बात वही हैं जो मेरे थे, तो हम इसको कहते हैं आइडेंटिफिकेशन का प्रोसेस। और आइडेंटिफिकेशन में जो पहला काम होता है वो होता है हीलिंग। तो हम एक हीलिंग प्रोसेस से गुजरना शुरू हो जाते हैं। हमें ये लगने लगता है कि ये करेक्टर जो है हमें रिप्रेजेंट कर रहा है और इसके अंदर हम अकेले नहीं हैं, ये एक ऐसा फिनोमेना है जो और भी लोग इसको फेस करते हैं, इनकाउंटर करते हैं। इसका रिज़ल्ट क्या होता है आइडेंटिफिकेशन का? एट अ मोमेंट जब हमें लगता है कि ये कैरेक्टर हमारे जैसा है या बिल्कुल मेरे ही जैसा लगता है, पहली चीज़ जो हम एक्सपीरियंस करते हैं वो है कैथार्सिस, और जो हमारी टेंशन है वो रिलीज़ हो जाती है और हमें रियलाइजेशन होती है, इमोशनल रियलाइजेशन, कि हमारे एक्चुअली जज्बात थे क्या, वो हैं क्या, और इस स्ट्रगल में हम बिल्कुल भी अकेले नहीं हैं। बच्चे जब करेक्टर के साथ पूरी कहानी के सीन से गो थ्रू होते हैं, प्लॉट से गो थ्रू होते हैं, उसकी स्ट्रगल से गो थ्रू होते हैं, तो उन्हें एक नया पर्सपेक्टिव मिलता है कि हमें इन प्रॉब्लम या एंजाइटी से कैसे निकला जा सकता है। या अगर मैं ये समझता हूँ कि मैं हेल्पलेस हो चुका हूँ तो ये करेक्टर तो हेल्पलेस नहीं हुआ, इसकी और मेरी सिचुएशन एक थी, अगर ये निकल सकता है तो मैं भी निकल सकता हूँ, और इस तरह बच्चों को एक फ्रेश पर्सपेक्टिव मिल जाता है। आज जब हम बिब्लियोथेरेपी कर रहे होते हैं या हम इसको इंगेज करते हैं अपनी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में, तो हमारे पास इसकी कॉमनली तीन इंपॉर्टेंट स्टेजेस आती हैं। पहली आइडेंटिफिकेशन है, दूसरी कैथार्सिस है और तीसरी इंसाइट है। हमें अपने अंदर इंसाइट पैदा होती है, हमें अपनी रियलाइजेशन होती है कि हमारी फीलिंग्स क्या हैं, हमारी इमोशंस क्या हैं और हम उन्हें किस तरीके से समझ के अपना कैथार्सिस कर सकते हैं। इसके अलावा जो हमें लिटरेचर में एक और वर्ड मिलता है उसको हम कहते हैं यूनिवर्सलाइजेशन या रियलाइजेशन, जो कि ज़्यादा कॉमन नहीं है। इसका मतलब ये है कि तमाम इंसान ऐसे हैं जो कि कॉमन फीलिंग्स जो हैं, कॉमन स्ट्रगल से गुजर रहे होते हैं, कॉमन अच्छी या बुरी खुशी या गम की फीलिंग से गुजरते हैं। यानी हमारी कोई भी ऐसी फीलिंग नहीं है जो कायनात में किसी और इंसान की ना हो, हमारी यूनिकनेस नहीं है फीलिंग में, लेकिन जिस सिचुएशन से हम गुजर रहे हैं और जिस तरीके से हम कोई भी आने वाले फिनोमेना को इमोशनली एक्सपीरियंस कर रहे हैं वो यूनिक होता है। हर बंदा सेम सिचुएशन से नहीं गुजरता और उसके ऊपर इमोशन की जो इंटेंसिटी है वो सेम नहीं होती। ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फिनोमेना है जो मैथ के टीचर इसको ले सकते हैं, सीख सकते हैं और अपनी क्लास में इसको एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, इंगेज कर सकते हैं।
किसके साथ? उन बच्चों के साथ जो मैथ से भागते हैं या जिनके लिए मैथ के साथ एंजाइटी रिलेट हो गई है अनफॉर्चुनेटली। सो यूनिवर्सलाइजेशन के कॉन्सेप्ट को एजुकेटर जो हैं वो यूटिलाइज़ करते हैं। उनका एक अपना सेंसिटिव सेंस जो है वो अपने स्टूडेंट के लिए डेवलप हो जाता है, जिससे वो स्टूडेंट को बेहतर तरीके से इमोशनली और सोशली सपोर्ट करते हैं और डेफिनेटली एकेडमिकली सपोर्ट कर सकते हैं। इमोशनल कनेक्शंस जो हैं वो बिब्लियोथेरेपी के थ्रू हमारे बन जाते हैं। कहानी जब भी हम पढ़ते हैं तो उसका सबसे अहम असर जो हमारे ऊपर होता है वो इमोशनल इम्पैक्ट है। अच्छा, वो कहानियाँ आप तो किताबों में पढ़ते हैं, कहानी को अगर आप फिल्मों में देखें या ड्रामों में देखें तो आप बहुत बेहतर तरीके से समझ जाएंगे कि उनका हमारे ऊपर इमोशनल इम्पैक्ट क्या होता है। सो ये हमें कनेक्ट करता है हमारे एक्सपीरियंसेस को उस कैरेक्टर और कहानी के साथ जोड़ने में। इसी को हम कहते हैं इमोशनल कनेक्शन। जब हम ये देखते हैं कि किरदार जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म की डिफ़िकल्टी से गुजर रहा है, खौफ से गुजर रहा है और हम उसको बहुत बेहतर तरीके से पढ़ने की कोशिश करते हैं तो उसके इमोशंस में जो अल्फाज इस्तेमाल हुए होते हैं वो इंसाइट पैदा करते हैं हमारे अपने इमोशंस को समझने में और डेफिनेटली कैथार्सिस करने में। Bibliotherapy जो है वो सपोर्ट करती है स्पेशली उन स्टूडेंट को जो मैथ में एंजाइटी होती है, जिनकी जो मैथ से भाग रहे होते हैं या उनका कॉन्फिडेंस लूज़ हो जाता है या सेल्फ इस्टीम कम हो जाती है। जब हम ऐसी कहानियाँ उन बच्चों को सुनाते हैं, पढ़ाते हैं तो डेफिनेटली वो बच्चे बेहतर हो जाते हैं और उनका कैथार्सिस में शुरू हो जाता है। Bibliotherapy के लिए ये बहुत ही ज़रूरी है कि जब आप एक कहानी बच्चे को दे दें, चाहे वो खुद पढ़े या क्लासरूम में पढ़ें या हम क्लासरूम एक्टिविटी में इंगेज करें, उसके बाद एक मीनिंगफुल फॉलो अप कन्वर्सेशन का होना बेहद ज़रूरी है। इस कन्वर्सेशन में जो टीचर है वो मेन काम वो करता है। वो क्या करता है, सिर्फ कहानी पढ़ना ही ज़रूरी नहीं है, उसके बाद एक ज़बरदस्त किस्म की कन्वर्सेशन को इंगेज करना ज़रूरी है, डायलॉग को इंगेज करना ज़रूरी है, सवाल जवाब पूछना ज़रूरी है, काउंसलिंग करना ज़रूरी है और उससे रिलेटेड फॉलो अप एक्टिविटीज़ का बनाना ज़रूरी है। बच्चे जो हैं उस कहानी से रिलेटेड अपनी एंजाइटी को वैरायटी ऑफ तरीके से आपकी एक्टिविटीज़ में आ, जो है एक्सप्रेस कर सकते हैं, वो रोल प्ले कर सकते हैं, प्रॉब्लम सॉल्विंग कर सकते हैं, पेंटिंग कर सकते हैं, म्यूज़िक कर सकते हैं और उसके थ्रू उन्हें पता चल जाता है कि हम कैसे रिलैक्स हो सकते हैं और कैसे रिलैक्स होने के बाद हम दोबारा मैथमेटिक्स की प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे जैसे इस करेक्टर ने सॉल्व की और हम कामयाब होंगे।